Hello guys, welcome back to pc wale YouTube channel. And ये वीडियो लिटरली रोस्ट होने वाला है, मतलब खतरनाक चीज़ें होने वाली है। देखो सबसे पहले तो मैं पहले ही बोल देता हूँ कि जहाँ पे ऑरस आ गया वहाँ पे कुछ ना कुछ यूनिक चीज़ें तो होनी बनती है, मतलब ऑरस मतलब कंटेंट, ठीक है। अब देखो <laughs> मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, सबसे पहली बात तो देखो techno gamerz भाई जो है इन्होंने नया pc बिल्ड किया है और इनका जो pc बिल्ड है minecraft थीम्ड है और काफ़ी लुक वाइज तो मैं बोलूँगा काफ़ी अच्छा है, लेकिन बिल्ड के अंदर अगेन कुछ कैच है तभी वीडियो बन रही है और कुछ बहुत बड़ा कैच है, इतना बड़ा कैच कि तुम कैच नहीं कर पाओगे उस कैच को। ये वीडियो जो है वो किसी भी तरीके से techno gamerz को ध्यान में रख के नहीं बनाई गई है, मतलब अगर मैं इस वीडियो में कुछ भी बोल रहा हूँ तो वो techno gamerz के लिए नहीं है, वो जो है वो pc बिल्ड जो ऑरस ने किया है ऑरस के लिए है, मोस्ट प्रोबेबली pc बिल्ड करने वालों के लिए है, क्योंकि ऑरस स्पॉन्सर्ड है, इंटेल स्पॉन्सर्ड है, तो ये उनके लिए है, techno gamerz के लिए नहीं है। बिकॉज यहाँ पे techno gamerz ने खुद अपने लिए pc बिल्ड नहीं किया। तो मैं जो भी बोलता हूँ, अगर आप techno gamerz के फैन हो तो please don't hate me for that, क्योंकि मैं techno gamerz को नहीं बोल रहा, मैं बिल्ड करने वालों को बोल रहा हूँ और इसके अंदर मिस्टेक्स हैं बहुत ज़्यादा। एंड यार आप लोगों ने मुझे जो मेरी लेटेस्ट वीडियो थी उसके अंदर जो टेक्निकल सागर वाली मैंने बनाई थी उसके अंदर आप ही लोगों ने भर भर के कमेंट करे हुए थे कि भाई techno gamerz की वीडियो बनाओ, techno gamerz की वीडियो बनाओ, techno gamerz की pc बिल्ड की वीडियो बनाओ। तो मैंने ये आपकी डिमांड पे बनाई है, पब्लिक डिमांड पे ना। रोस्ट करने से पहले भाई थोड़े घर के खर्चे चला लेते हैं, तो घर के खर्चे चलाने के लिए स्पॉन्सर, और आज के स्पॉन्सर है आर्कटिक। अगर आप ढूंढ रहे हैं बेस्ट परफॉर्मिंग AIO एंड आपको RGB बिल्कुल भी नहीं पसंद और आपको चाहिए एक सिंपल लुक, तो आप चेकआउट कर सकते हैं आर्कटिक का liquid freezer 2 lineup. Market में one of the best performing AIO है आर्कटिक का लिक्विड फ्रीजर 2 लाइनअप के जितने भी AIOs हैं आप चेकआउट कर सकते हो एंड बहुत ज्यादा अफोर्डेबल प्राइस पे ही आते हैं। एंड अगर आपका MOTHERBOARD बेकार है तो इसके अंदर आपको VRM फैन देखने को मिल जाता है। And as far as I know ये अकेला AIO जो आपको 420 के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। जी हाँ गाइस, आप इसको 120 mm, 240 mm, 280 mm, 360 mm and 420 mm। सो ये cooler all black different sizes, जो साइज आपको फिट आता है आप ले सकते हैं। Arctic liquid freezer 2, link will be in the description. Now इस बिल्ड में जो है वो गलतियां क्या है, देखो सबसे पहली बात तो इलेवन नाइन हंड्रेड की है, खतरनाक CPU, बहुत ज़्यादा हीट होता है, सब जानते हैं, पर ये गलती नहीं है। इलेवन नाइन हंड्रेड के डिसेंट CPU, ऑल्दो प्रॉब्लम ये है कि इलेवन नाइन हंड्रेड के लिया क्यों गया। ऑल्दो मैं यहाँ पे ये क्वेश्चन कर सकता हूँ कि इलेवन नाइन हंड्रेड के क्यों लिया। इलेवन नाइन हंड्रेड के इसलिए लिया बिकॉज इंटेल स्पॉन्सर्ड है, और इंटेल स्पॉन्सर्ड है तो भाई इंटेल अपना बेस्ट प्रोडक्ट तो प्रमोट करेगा ही। ऑल्दो ये एक 8 कोर का CPU है, इस प्राइस पे इंटेल का टेन नाइन हंड्रेड के इससे अच्छा CPU है जिसके अंदर 10 कोर मिलते हैं, बट अगेन इंटेल स्पॉन्सर्ड है तो हम CPU के ऊपर कमेंट नहीं करेंगे, लाइक उनके पास चॉइस ही क्या थी, ठीक है। इंटेल ने बोला हमारा CPU डालो तो डालो, ठीक है। स्पेक्स में मुझे कोई दिक्कत नहीं है, स्पेक्स ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है जो बिल्ड एक्चुअली में हुआ है, ठीक है। ऑल्दो यहाँ पे तुम एक चीज़ कह सकते हो, गीगाबाइट की पावर सप्लाई, और गीगाबाइट की पावर सप्लाई की क्या कितनी अच्छी हिस्ट्री रही है वो हम सभी जानते हैं। स्क्रीन पे आपको दिख भी रहा होगा कि आ, आप जो है वो किस तरीके से, अगर आपका जो है वो घर में लाइट ना हो और गैस में जो है वो ख़त्म हो जाए तो आप किस तरीके से पावर सप्लाई का यूज़ करके आ, खाना बना सकते हो, तो वो जो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर सकती है। लेकिन यहाँ पे देखो हम लोग आते हैं pc बिल्ड पे, तो देखो ये जो तुमको स्क्रीन पे बिल्ड दिख रहा है ये जो है इसमें एक बहुत अच्छा फ्लॉ है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये देखो, ये जो CABINET है, ये मेरे एक, पहली बात तो ये जो CABINET यूज़ हो रहा है ये मेरे एक सखा, ये मेरे एक और यूट्यूबर भाई ने जो है वो यूज़ करी थी CABINET. तो मुझे इस CABINET के बारे में शायद थोड़ा सा आइडिया, मे बी होपफुली ये वही CABINET है, मुझे एग्जैक्ट नाम जो है वो अभी याद नहीं आ रहा, थर्मल टेक की। अब CABINET तो यहाँ पे अच्छी है, बट CABINET का अच्छा होना अच्छी बात नहीं है, CABINET को अच्छे से यूज़ भी करना चाहिए। तो यहाँ पे जो है वो ऑरस को आप लोग पहचानते हो अच्छे से कि मतलब ऑरस ने जो है वो एक नया ट्रेंड चालू करा है कि हम लोग यूट्यूबर्स स्ट्रीमर्स को pc बिल्ड करेंगे और हम जो है वो नॉर्मल मार्केटिंग नहीं करेंगे, हम हट के मार्केटिंग करेंगे। बिकॉज अगर कोई हमारा pc बिल्ड रिव्यू कर देगा तो वो ख़राब हो जाएगा, लेकिन अगर हम अपना रोस्ट करवाएंगे तो हमें ज़्यादा अटेंशन मिलेगी। तो मे बी ऑरस ही इसलिए करता है, इसीलिए हम जानबूझ के ऑरस पे रोस्ट बनाते हैं ताकि उनकी मार्केटिंग में हम काइंड ऑफ हेल्प कर रहे हैं। बिकॉज हर तरीके की मार्केटिंग एक मार्केटिंग है, चाहे वो नेगेटिव मार्केटिंग ही क्यों ना हो, ठीक है। तो फ्री में मार्केटिंग ना। देखो ये साइड इनटेक है, ठीक है। लेट्स सी आगे जो है वो क्या करा गया है। तो यहाँ पे देखो ये हमारे techno gamerz भाई हैं, ठीक है। मुझे दिक्कत है, मुझे दिक्कत है सबसे पहली बात तो देखो ये जो CABINET है इसके अंदर इन्होंने ग्राफिक कार्ड को एक अलग से डब्बे के अंदर बंद कर दिया minecraft थीम दिखाने के लिए। कोई बात नहीं, ठीक है, डिसेंट है, अच्छी बात है, पर मुझे एक बात बताओ, ग्राफिक कार्ड लिक्विड कूल्ड नहीं है, मतलब जब पूरा pc लिक्विड कूल्ड है तो ग्राफिक कार्ड को लिक्विड कूल करने में क्या दिक्कत आ रही थी? मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है ग्राफिक कार्ड एग्जॉस्ट कहाँ से करेगा एयर, लाइक इनटेक करने के लिए। इसमें देखो तुम अगर ध्यान से देखो, लेट मी फास्ट फॉरवर्ड, ठीक है, अगर मैं तुम्हें दिखाऊं, लाइक यहाँ पे इस पिक्चर में आप देख सकते हो कि नीचे पे बॉटम पे तीन पंखे हैं, तो ग्राफिक कार्ड को हवा मिल रही है no doubt at all, but क्योंकि ऊपर से वो जो ढक्कन जैसा इन्होंने ये बंद कर दिया ना, ये तुम्हें दिख रहा है, ये पूरा पूरा बंद कर दिया, minecraft का थीम बना के कार्डबोर्ड चिपका दिया ऊपर से, जो भी प्लास्टिक का पार्ट है। ये जो है एयर कूल्ड ग्राफिक कार्ड है और एकदम चिपका रखे हैं। तुम अगर जूम इन करके देखोगे या खुद techno gamerz की वीडियो खोल के देखना कितना एक क्लोज है ग्राफिक कार्ड के। मुझे एक बात बताओ, ग्राफिक कार्ड हवा कहाँ से एग्जॉस्ट करेगा? क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है ग्राफिक कार्ड के बारे में और जितना मैं जानता हूँ, ग्राफिक कार्ड की जो हीट सिंक है ये एयर डेसिपेट करती है हवा तुम्हारी। ये ब्लोअर स्टाइल ग्राफिक कार्ड तो है नहीं जो CABINET के पीछे से हवा निकाल देगा। ये जो है अपना, ये जो तुम्हारा एनवीडिया का जी फोर्स तुम्हें लिखा हुआ दिख रहा है, या जहाँ पे ये जी फोर्स आर टी एक्स और ये लिखा हुआ है, उसके ऊपर में जो हीट सिंक दिख रही है वहां से तुम्हारी हवा बाहर निकलती है। लेकिन वो पार्ट जो है वो इन्होंने मस्त से कवर कर दिया है, ठीक है। और मस्त से कवर कर दिया किससे? अपने किसी एक कार्डबोर्ड वाले पीस से, जो कि मैं तुम्हें दिखा रहा था, तुम दे, देख लिया होगा कार्डबोर्ड वाला पीस। नाउ दूसरी प्रॉब्लम इस बिल्ड में है वो है ओवरऑल एयर फ्लो। लाइक अगर आप इस CABINET का डिजाइन देखोगे, let me show it to you, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ध्यान से तो फ्रंट में देखो पंखे लगे हुए हैं CABINET के, बहुत अच्छा है, व्यू अच्छा आता है, लुक अच्छा है, दो सौ एम के बड़े बड़े पंखे हैं। और अगर आप ये साइड में देखो, ठीक है, जहाँ पे ये MOTHERBOARD लगा रहे हैं वहां पे भी पंखों के लिए इनटेक है, राइट। तो काफी एक अच्छा CABINET है जिसे मैं बोलूंगा। इसके अंदर जो है वो तुम्हें साइड माउंट पे भी मिल रहा है, लेकिन इधर देखो साइड पे तो इन्होंने डिस्ट्रो प्लेट माउंट कर दी थर्मल टेक की, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे आप पंखे लगा नहीं सकते। अब आप पंखे कहाँ लगाओगे? फ्रंट पे। लेकिन सर फ्रंट से पंखे हवा लेंगे, लेकिन फ्रंट तो जो है वो बंद कर दिया। देखो साइड भी इन्होंने बंद कर दी पूरे अच्छे तरीके से, और फ्रंट भी देखो तुम देख सकते हो कि पूरे तरीके से बंद है। मुझे समझ में नहीं आ रहा वो पंखे जो फ्रंट में लगे हुए हैं वो हवा ले कहाँ से रहे हैं अंदर, लाइक टेलीपोर्टेशन पावर या कोई कुछ है इसके अंदर, मतलब ऑरस की जो चील है वो हवा लेके जाएगी अंदर, मतलब क्या हो क्या रहा है इस बिल्ड के अंदर मुझे समझ में नहीं आ रहा। लाइक यहाँ से तो पूरा साइड से पूरा बंद है प्लास्टिक से, ऊपर से यहाँ पे जो है वो तुम्हारा डिस्ट्रो प्लेट भी लग गई लिक्विड कूलिंग के लिए, ये तुम देख सकते हो डिस्ट्रो प्लेट लगी हुई है साइड में, ठीक है। तो ये हवा ले कहाँ से रहा है अंदर? कार्डबोर्ड चिपका दिया है और कार्डबोर्ड से जो है वो पूरा एयर फ्लो ब्लॉक हो चुका है। लाइक इलेवन नाइन हंड्रेड के के तुम जाके पहले एक बार रिजल्ट्स देखो। मैं जानता हूं कि इंटेल स्पॉन्सर्ड बिल्ड है, इंटेल स्पॉन्सर्ड बिल्ड है तो आप जो है वो इलेवन नाइन हंड्रेड के ही यूज़ करोगे, इंटेल ने तुमको जो CPU दिया है वही यूज़ करोगे एंड आपके पास कोई और चॉइस नहीं है। बट आपके पास एटलीस्ट ये चॉइस तो है कि आप जो है वो CABINET को ऐसा चूज़ करो, या फिर मॉडिंग करनी है तो ऐसी मॉडिंग करो, या फिर अगर कर भी रहे हो तो कुछ इस तरीके से करो कि एयर फ्लो जो है वो दिक्कत ना करे। इलेवन नाइन हंड्रेड के वो CPU है जो कि ओवर हीटिंग के लिए जाना जाता है, ठीक है। जी हाँ गाइस, ओवर हीटिंग के लिए अगर तुम्हारे घर में गैस चूल्हा खत्म हो गया, आप इलेवन हंड्रेड के को बिजली में लगा के इसको एज अ इंडक्शन चूल्हे की तरह यूज़ कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये इतना ओवर हीट होता है, मतलब आई मीन अगर तुम ढंग से इलेवन हंड्रेड के को यूज़ करोगे। पर एटलीस्ट मैं थोड़ा रिलीव्ड फील कर रहा हूँ कि उन्होंने जो है वो इस बार one twenty eight G B RAM नहीं लगाई, तो एटलीस्ट थोड़ी इंप्रूवमेंट है गीगाबाइट के साथ। ये बिल्कुल ऐसा है कि काइंड ऑफ थीम दिखाने के चक्कर में कि भैया कौन सा किस थीम का pc build है, उस चक्कर में जो है वो पूरा pc की जो है वो ऐसी तैसी हो गई। अब देखो मुझे यहाँ पे टेम्परेचर्स के बारे में तो एग्जैक्ट पता नहीं है बिकॉज ये एक काइंड ऑफ सिर्फ नॉर्मल वीडियो है और इसके अंदर किसी ने टेम्परेचर्स वेम्परेचर्स कुछ नहीं दिखा रखे, बट CPU माइट भी ओके है, CPU फिर भी थोड़ा तुम्हारा ओके हो सकता है बिकॉज एटलीस्ट उसके पास ऊपर एक रेडिएटर है, लिक्विड कूलर है, जो कि तुम्हारा हीटअप होने में टाइम लेगा, थोड़ा वो करेगा। लेकिन यार ओवरऑल मुझे बेचारे उस ग्राफिक कार्ड पे दया आ रही है जो बेचारा ग्राफिक कार्ड एक डब्बे के अंदर बंद हो चुका है। लाइक कम ऑन गीगाबाइट यार, तुम लोग बेटर कर सकते हो, तुम्हारे प्रोडक्ट में दिक्कत नहीं है, तुम्हारा MOTHERBOARD ये अच्छा खासा है, RAM तुम लोगों ने डिसेंट सी लगाई है, SSD तुम लोगों ने ठीक ठाक लगाई है, पावर सप्लाई का मैं क्या ही बोलूँ, मॉनिटर तुम्हारा ठीक ठाक है, ठीक है। CPU का मैं तुम्हें बोल नहीं सकता बिकॉज इंटेल है तो तुम्हें इंटेल के साथ ही जाना पड़ेगा। बट यार कम ऑन यार, कम ऑन, तुम लोग ये तो कर सकते थे कि तुम एक डिसेंट सा ग्राफिक कार्ड को कम से कम चोक मत करो। लाइक तुम अपने प्रोडक्ट को बेकार कर रहे हो यहाँ पे, लाइक तुम्हारा जो खुद का ग्राफिक कार्ड है तुम उसको सफोकेट कर रहे हो, और, और ये करने की ज़रूरत भी नहीं थी वैसे। ये जो minecraft का ये जो कराया ना, ये ऊपर पे पूरा बंद कर दिया एक अलग सा ब्लॉक बना के, अगर इसको सिर्फ ऊपर तक इतना रखते, ऊपर से वो कैक्टस वैक्टस लगा के, वो मैं minecraft नहीं खेलता पर्सनली तो मेरे को नहीं पता है कौन से कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, पर अगेन ये करने की ज़रूरत नहीं थी। लाइक तुमने साइड में कार्डबोर्ड चिपका दिया ना, बंद तो गया तुम्हारा मॉडेड pc, ठीक है, बहुत है कार्डबोर्ड चिपकाना। लाइक कार्डबोर्ड चिपकाना है तो कम से कम ग्राफिक कार्ड के एग्जॉस्ट के ऊपर नहीं चिपकाना था, या फिर इसकी जो तुम्हारा ये है इसकी हाइट जो है वो उस हिसाब से रखनी चाहिए थी। मतलब कम ऑन यार, कम ऑन, ये इंप्रूव हो सकता था। या फिर ग्राफिक कार्ड को लिक्विड कूल कर लेते यार, इंटेल से दबा के पैसा मिलता है, इंटेल कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, बिलियंस का इनका बिजनेस है। इंटेल हर साल करोड़ों रुपए उड़ाता है यार मार्केटिंग पे, और जिस हिसाब से इनके प्रोडक्ट चल रहे हैं उस हिसाब से तो ये इस बार ज़्यादा उड़ा रहे होंगे बिकॉज इनको सच में मार्केटिंग की जरूरत है। और किस तरीके की मार्केटिंग हो रही है मुझे दिख रही है, पर कम से कम तुम थोड़ी अच्छी कर सकते हो। लाइक ये जो है जिस तरीके से ये एयर फ्लो, मतलब हर बिल्ड में यही प्रॉब्लम होती है कि मतलब तुम एयर फ्लो बेकार चूज कर लेते हो, क्यों, क्या दिक्कत क्या है भाई? मतलब मे बी इंटेल और ऑरस जो है वो दोनों इस बात से अवेयर थे कि अगर वो ऐसा pc किसी pc टेक क्रिएटर को जो है देंगे तो वो पक्का एयर फ्लो पे कंप्लेन करेंगे, तो उन्होंने जो है वो स्ट्रीमर्स को जो है वो ये देना प्रीफर करा। बट मैं फिर बोलूंगा कि भाई क्यों, लाइक इन्होंने यहाँ पे कटआउट सा दे रखा है और उसके उस ग्राफिक कार्ड पे जो स्क्रीन लगी हुई है ना उसके ग्राफिक कार्ड के एनिमेशन को दिखाने के लिए, लेकिन इन्होंने एयर फ्लो को निकलने के लिए कटआउट नहीं दिया, नहीं, क्योंकि एयर फ्लो जरूरी थोड़े ना है, डिस्प्ले दिखनी चाहिए because display ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रंट के फैंस, ओफ मैं क्या बोलूँ, मतलब फ्रंट वैसे ही ब्लॉक था और ब्लॉक हो गया, ठीक है, मतलब आई I mean mean, वैसे ही CABINET में ग्लास आता है, ठीक है, साइड में इंटेक जो था, जिस साइड में इंटेक से इन लोगों को पता है कुछ ऐसी डिस्ट्रो प्लेट लेनी चाहिए थी, कुछ आ, तुम्हारी चाइनीज डिस्ट्रो प्लेट्स आती है, चाइनीज से मेरा मतलब है बिस्की बैरो इस टाइप के कुछ यूनिवर्सल वो लोग डिस्ट्रो प्लेट टाइप बनाते हैं, या फिर डिस्ट्रो प्लेट नहीं भी लगाते तुम लोग सिंपल एक पंप रिजर्वायर कॉम्बो लगा देते फ्रंट में, फ्रंट में लगाते और साइड में इंटेक लेते, ठीक है, साइड से इंटेक लेते बिकॉज फ्रंट तो इस CABINET का ऑलरेडी ब्लॉक्ड है, तुम लोगों ने साइड में इंटेक लगाना था। और वो जो तुमने साइड में ये जो इतना बड़ा प्लास्टिक का पैनल लगा रखा है ना, ये इतना बड़ा, ये नहीं लगाना था, ठीक है, लगाते भी तो आधी स्क्रीन पे लगाते या फिर इसके लिए कटआउट छोड़ देते। और यहाँ पे जहाँ पे डिस्ट्रो प्लेट माउंट करिए यहाँ पे पंखे लगने थे, फ्रंट में जो है वो तुम अपना पंप रिजर्वर कॉम्बो या फिर कुछ उस टाइप का माउंट कर लेते, बिकॉज फ्रंट से मुझे नहीं लगता इतना कुछ सिग्निफिकेंट एयर फ्लो आने वाला है इस CABINET में, ठीक है। साइड से एयर फ्लो आता, वहां पे रेडिएटर लगाते या फिर पंप रिजर्वर कॉम्बो लगाते, फैंस लगाते, और टॉप में जो है वो तुमने रेडिएटर लगा ही रखा है, एक सेकंड रेडिएटर लगा देते GPU के लिए, एक टॉप में रेडिएटर एक साइड में रेडिएटर, फ्रंट जो है वो ऐसे ही छोड़ देते या फिर वहां पे नॉर्मली ऐसे पंखे लगा देते, तुम्हारा बच जाता, अच्छा खासा एयर फ्लो वाला pc बनता, बीस्ट बनता और थीम का थीम भी हो जाता। लेकिन नहीं, हमको तो भैया सब कुछ minecraft चिपकाना है, हमको तो भैया मॉडिंग करनी है, हमको तो भैया गला घोटना है बेचारे ग्राफिक कार्ड का। बाकी तुम लोग के क्या थॉट्स इस बिल्ड के बारे में, वो अपने कमेंट में जो है वो अपने थॉट्स जो है वो जरूर बताएं। बाकी उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।